आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So now we are doing the final video and the final part of the chapter. अभी से हमने ऊपर तीन वीडियोस कर चुके हैं हम इसकी, क्योंकि ये बहुत एक लंबा चैप्टर था। तो अब तक हम देख चुके हैं कि जो EVANS है वो एस्केप हो चुका है प्रिजन से और सब लोग उसे ढूँढने में लगे हुए हैं, पर किसी को भी वो नहीं मिला है। So let's do the last part of the chapter कि अब EVANS जो है वो क्या सोच रहा है। If Jackson had made him take his bobble hat off, phew, that really had been a close call. Still old Jackson wasn't such a bad fellow. अब यहाँ पे क्या होता है, वो इस बारे में सोच रहा होता है कि भाई वहाँ पे वॉक करता है वो थोड़ा सा, तो उस समय वो सोच रहा होता है कि सोचो अगर ऐसा होता कि जैक्सन ने उसको, जब हमने स्टार्टिंग में देखा था चैप्टर में, तो वो उसको उसकी वो बॉबली सी गंदी सी जो हैट है वो हटाने के लिए बोलता है, पर जो EVANS है वो बहाना लगा देता था कि भाई ना वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा लकी है, मुझे नहीं लगता तुम ऐसे करोगे। और अगर वो उस हैट को हटा देता तो उसे पता चल जाता कि उसने जो अपने बाल हैं वो इतने छोटे छोटे काट लिए हैं। So had made him take his bobbly hat off, that really had been a close call. मतलब वो बात जो थी वो बहुत ही ज़्यादा पास थी कि उसका जो भांडा था वो फूट जाता। Still old Jackson wasn't such a bad fellow, पर फिर भी जो जैक्सन था वो इतना बुरा नहीं था। One of the worst things, funny really, had been the beard. He had always been allergic to sticking plaster and even now his chin was irritatingly sore and red. और एक बहुत ही बुरी और फनी चीज़ ये थी कि जो बियर्ड थी, जो दाढ़ी मूछ थी उसकी, जो उसने नकली बनाई थी, तो वो जो स्टिकिंग पार्ट होता है ना जिससे वो चिपकाते हैं, उसे उसे एलर्जी थी, तो उसकी चिन पे पूरे पे वो इरिटेट कर रही थी और उससे उसको बहुत ज़्यादा एलर्जी हो रही थी और वहाँ पे पूरा उसका रेड हो गया था। The receptionist was the was not the same girl who had booked him in, but the change was definitely for the better. अब जो रिसेप्शनिस्ट वहाँ पे बैठी हुई थी वो वही लड़की नहीं थी जिसने उसकी बुकिंग की थी जब वो आया था, पर अच्छा है वहाँ पे जो इंसान है वो चेंज हो गया, वो उसके अच्छे के लिए ही है। As he collected his keys he gave her his best smile. जैसे ही उसने वहाँ से कीज़ ली तो उसने उसको बहुत ही अच्छे से स्माइल किया। Told her he wouldn't be bothering with breakfast, तो वो उसको बोलता है कि मैं आपको ब्रेकफास्ट के लिए परेशान नहीं करूँगा। Ordered the Daily Express, Daily Express order किया उसने, मतलब एक अखबार होता है वो, and asked for an early morning call at six forty five A M. और फिर उसने बोला कि उसे सिक्स फोर्टी फाइव पे सुबह सुबह एक कॉल ज़रूर कर दीजिएगा। Tomorrow was going to be another busy day. कल जो है वो एक और मतलब कि बहुत ही ज़्यादा बिजी दिन उनके लिए होने वाला है। He whistled softly to himself as he walked up the broad stairs. अब वो आराम से सीटी बजाते हुए स्टेयर्स के ऊपर चढ़ता हुआ जा रहा है। He had sort of liked the idea of being dressed up as minister, dog collar and everything. उसको ये जो सारे आइडिया थे ना कि वो मिनिस्टर की तरह वो जो डॉग कॉलर होता है वैसे ड्रेस करेगा अपने आप को, वो सब चीज़ों से बहुत बढ़िया लग रही थी। Yes, it had been a jolly good idea for McCleary to wear two black fronts, two collars.
और ये जॉली मतलब एक बहुत ही ज़्यादा हंसाने वाला और एक बहुत अच्छा आइडिया था मैक लेरी के लिए कि उन्होंने दो ब्लैक फ्रंट्स और दो कॉलर्स पहनी हुई थी। But that top collar, phew, it had kept on slipping off the back stud, and there would have been that one panicky moment when McCleary had only just got his hand up to his neck in time to stop the collars springing apart from Stephen's. हाँ, तो यहाँ पे वो वो सारा टाइम मतलब कि जो प्लानिंग प्लॉटिंग जब उन लोगों ने एग्जीक्यूट की वो वाला टाइम याद कर रहा है वो, और वो कह रहा है कि जब मैकलरी बन के आया था, मतलब वहाँ पे वो दो दो पहन के आया था, तो जब वो वहाँ पे बैठा हुआ था ना तो उसकी नेक से वो जो कॉलर है वो बार बार स्लिप कर रही थी। तो उस टाइम उन्हें क्या है वो बहुत पैनिकिंग मूवमेंट हो गया था उनके लिए, क्योंकि वो लोग इस वजह से क्या हो सकते थे, पकड़े जा सकते थे। और हमने एक बात नोटिस की थी कि जब मैकलेरी को वो लोग बाय बाय करने जा रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि उसे वो थोड़ा पतला लग रहा था, तो वो पतला शायद इसीलिए लग रहा था क्योंकि उसने दो दो चीज़ें पहन रखी थी और जब वो वापस आया तो उसने सिर्फ एक ही पहनी हुई थी। So they had got that little problem worked out all right, पर उन्होंने क्या किया, वो प्रॉब्लम को बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व कर लिया। यहाँ पे जो लिटिल प्रॉब्लम है वो लोग स्टीफन को बोल रहे हैं कि उसको ये चीज़ का पता ना चले, इसलिए उसने अपना हाथ जो है वो अपनी नेक की कॉलर पे रख लिया था ताकि वो उसे पकड़ के बैठा रह सके और जो स्टीफन एक प्रॉब्लम थी उनके लिए उसको इस बात का पता ना चले। A pen stuck in mouth whenever the evil eye had appeared at the peep hole easy. अब उन्होंने क्या किया कि स्टीफन को बोर करने के लिए वो हमेशा सिर्फ एक ही पोज में बैठा रहा, अपना पेन अपने मुँह में दबा के, ताकि जो स्टीफन है वो बार बार देखे तो उसे सेम ही चीज़ दिखे और वो इस चीज़ से इरिटेट हो जाए। But all that fiddling about under the blanket with the black front and the stud at the back of the collar, that had been far more difficult than they had ever bargained for. अब ये सब चीज़ें तो सही थी, पर सबसे ज़्यादा मुश्किल part fiddling about under the blanket, मतलब वो जो चेंज करने का पार्ट था ना ब्लैंकेट के अंदर सारी ड्रेस को, that is the most difficult part था। Everything else had gone beautifully smoothly though, पर सब कुछ जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथली वर्क कर गया था बहुत आसानी से। In the car he had found everything they had promised him, soap and water, clothes, the map, yes the map of course. अब गाड़ी के अंदर जो भी चीज़ें उन्होंने उसको प्रॉमिस की थी वो सभी उसे मिला, जैसे कि साबुन, पानी, कपड़े, मैप वगैरह सब कुछ उन्होंने उसको प्रोवाइड किया था। The Ordnance Survey map of Oxfordshire, he had got some food, good friends, some very clever friends, Christ ah. अब जो ऑर्डेंस सर्वे मैप होता है ना ऑक्सफोर्डशायर का, वो मैप उसे वहाँ पे दिखाया गया था। उसने ये सब चीज़ें बोली होंगी कि भाई उसे वो चाहिए है, तो उस टाइम उसे गाड़ी में वो सभी चीज़ें मिली। He had got some good friends, वहाँ पे उसे कुछ अच्छे दोस्त भी मिले, कुछ चालाक दोस्त भी मिले। He unlocked his bedroom door and closed it quietly behind him. अब उसने क्या किया, आराम से अपना बेडरूम का डोर खोला और चुपचाप उसे बंद कर दिया। And then stood frozen to the spot like a man who has just caught a glimpse of the Gorgon. और एकदम से अपने कमरे के अंदर जाके बिल्कुल शांति से और एकदम सुन्न खड़ा हो गया, जैसे वो जम गया हो, जैसे कि उसे गॉगन की कोई झलक देखने के लिए मिल गई हो।
Sitting on the narrow bed was the very last man in the world that Evans had expected or wanted to see. अब उस बेड के पास एक आदमी बैठा हुआ था जो कि मतलब कि दुनिया का आखिरी आदमी होगा जो कि वो देखना चाहता होगा कभी अपनी ज़िंदगी में। It's not worth trying anything, said the governor quietly. अब जो गवर्नर है वो उसके रूम में ऑलरेडी बैठा हुआ होता है वहाँ पे, जैसे वो अपने रूम में जाता है और वो कहता है कि मतलब कि ये जो तुमने ट्राई वगैरह किया ना, ये वर्थ नहीं था, मतलब ये इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं था और लायक नहीं था। As Evans eyes darted desperately around the room, जैसे ही EVANS की जो आँखें हैं वो एकदम मतलब पूरे कमरे के अंदर, डार्टेड मीन्स हम निशाना लगाते हैं ना किसी पे, तो वो एकदम से पूरे कमरे में घूम गई। I have got men all round the place, कि मेरे चारों तरफ तुम्हारे जो आद-, मेरे जो आदमी हैं वो तुम्हारे चारों तरफ फैल चुके हैं। Well there were only two really, but Evans need not know that. पर वहाँ पे ऑब्वियसली दो ही लोग थे और उन, जो EVANS था वो उन्हें नहीं जानता था। He let the words sink in. Women too. Didn't you think the blonde girl in reception was there sweet? और एक औरत भी थी। और फिर वो गवर्नर उसे बोलता है कि क्या तुम्हें नहीं लगता कि वो जो ब्लॉन्ड गर्ल थी, जो ब्राउन हेयर वाली गोरी सी लड़की थी, वो बहुत स्वीट थी? Ivan was visibly shaken. Ivan पूरी तरीके से चौंक जाता है। He sat down slowly in the only chair and the small room could offer and held his head between his hands. For several minutes there was utter silence. अब वो दोनों हाथों से अपना माथा पकड़ के नीचे ज़मीन पर बैठ जाता है और वो बहुत बड़ा उसे धक्का लग चुका होता है कि जितनी भी प्लानिंग प्लॉटिंग वो करी थी वो सब कुछ उसकी वेस्ट हो गई और वो वापस से पकड़ा गया और एकदम से बिल्कुल साइलेंस वहाँ पे हो जाती है। Finally he spoke, it was that bloody correction slip I suppose. वो कहता है कि ये जो सारी गलती हुई है वो उस करेक्शन स्लिप की वजह से ही हुई है जो उसने वहाँ पे छोड़ दी थी। Well well, the governor failed to mask the deep satisfaction in his voice. अब वो एकदम से वेल वेल बोलता है, पर उसमें जो डीप सेटिस्फैक्शन होता है ना कि उसने उसको पकड़ लिया है गवर्नर ने, वो उसकी वॉइस में नहीं समझ में आता। There are a few people who know a little German. कुछ और लोग भी हैं जो कि थोड़ी सी जर्मन यहाँ पे जानते हैं। Slowly, very slowly Evans relaxed. धीरे धीरे EVANS जो है वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है। He was beaten and he knew it. उसे बहुत ही पीटा जाता है और उसे ये बात पता होती है। He sat up at last and managed to smile ruefully. वो फिर आराम से बैठ जाता है और मतलब हंसने लगता है क्योंकि उसे पता है कि अब तो वो पकड़ा ही गया है। You know it wasn't really a mistake. तो फिर वो कहता है कि तुम्हें पता है कि वो एक मिस्टेक नहीं थी। You see we hadn't been able to fix up any hotel, but we couldn't work that some other way. No, the really important thing was for the phone to ring just before the exam finished, to get everyone out of the way for a couple of minutes. तो वो यहाँ पे यही बोल रहा है कि जो बड़ी मिस्टेक थी वो ये नहीं थी कि वो लोग होटल अरेंज नहीं कर पाए, वो इस काम को किसी और तरीके से भी कर सकते थे, पर जो सबसे बड़ी मिस्टेक थी वो ये थी कि जो फ़ोन कॉल उन्होंने किया ना, मतलब कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो थी वो ये थी कि जो उन्होंने फ़ोन कॉल किया वो एग्जैक्टली टाइम पे किया जब एग्ज़ाम फिनिश होने वाला था, क्योंकि उस वजह से क्या हुआ, जितने भी लोग आसपास थे वो सब डिस्ट्रैक्ट हो गए और वो जो अपना काम थे वो कर पाए। And like a fool I presented you with that little piece of information on a plate. और एक मतलब बेवकूफ़ की तरह मैंने आपको वो जो लिटिल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन थी जिसके ऊपर वो सारी इन्फॉर्मेशन दी थी वो प्लेट में सजा के दे दी। Well somebody did, so you see sir that correction slip killed two little birds with a single stone, didn't it? तो मतलब कि आपको क्या लगता है सर, आपने देखा कि उस करेक्शन स्लिप ने दो छोटे-छोटे जानवरों को मार दिया एक ही पत्थर से, मतलब दो तीर से एक ही निशाने यहाँ पे लग गए। The name of the hotel for me and the exact time the exam started for, for, for. तो वो कहता है कि देखो इस करेक्शन स्लिप ने मेरे लिए दो तीर से एक नि-, मतलब एक तीर से दो निशाने लगा दिए थे। जो होटल का नेम था, जो हमें याद करें अगर हम करेक्शन स्लिप में कुछ गोल्डनिन लोयन करके लिखा था और यहाँ पे होटल का नाम भी गोल्डन लॉयन था। तो उसने मुझे क्या दिया, एग्जैक्ट टाइम दिया जब एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला था उसका, और होटल का नाम भी उसने मुझे प्रोवाइड कर दिया।
The governor nodded, it's a pretty common word. तो गवर्नर मतलब कि अपना सर हिलाते हुए बोलता है कि ये बहुत ही एक कॉमन वर्ड है। Good job, it's pretty common sir, और I would never have known where to come, would I? तो यहाँ पे EVANS बोलता है कि हाँ ये वर्ड जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है, I know, वरना मुझे कभी भी पता नहीं चलता कि मुझे कहाँ पे आना है। नाइस नेम दो, जम गोल्डनिन लॉयन। तो फिर गवर्नर बोलते हैं कि जो नाम है वो बहुत अच्छा है, जम गोल्डनिन लॉयन, ये जर्मन में नाम लिखा हुआ है यहाँ पे। How did you know which golden lion it was? There is hundreds of them. तो अब जो EVANS है वो गवर्नर से पूछता है कि आपको कैसे पता चला कि ये कौन सा गोल्डन लॉयन है, क्योंकि यहाँ पे है वो बहुत सारे ऐसे नाम के होटल्स हैं। सेम एज यू EVANS, जैसे तुम्हें पता चला, गवर्नर बोलते हैं। Index number 313, center number 271, remember, six figures, and if you take an ordnance survey map for Oxfordshire, you find that the six-figure reference 313271 lands you bang in the middle of the Chipping Norton. अब इन लाइंस में जो गवर्नर है वो कहते हैं कि जैसे तुम्हें पता चला वैसे ही मुझे पता चला, क्योंकि उसके लिए जो स्टार्टिंग में करेक्शन स्लिप आई थी जब वो एग्जाम दे रहा था, उसमें नहीं, अ, जब वो एग्जाम दे रहा था तो जो मैकलरी था उसने उनको उनका इंडेक्स नंबर और उनका सेंटर नंबर बताया था। इससे उन्हें हिंट मिला था EVANS को कि उसे कहाँ जाना है, और वो जो गवर्नर है वो कहता है कि हमें भी ऐसे ही हिंट मिला। फिर हमने जब ऑक्सफोर्डशायर के मैप पे ये सारे कैलकुलेशंस किए तो हम चिपिंग नॉर्टन आके रुके। या यू आर राइट, हाँ, we would open, you would run off to Newbury. तो वो कहता है कि हाँ तुम ठीक हो, हमने जैसे ही उसे खोला और फिर हम न्यूबरी के लिए भाग लिए। We did, well that's something I suppose. That question paper EVANS, could you really understand all that German? I could hardly. अब यहाँ पे वो कहता है कि क्या तुम्हें वो क्वेश्चन पेपर सच में समझ में आ भी रहा था, क्योंकि उसमें जो सारी चीज़ें थी वो जर्मन में लिखी हुई थी। Nah, course I couldn't. I knew roughly what it was all about, but we just opened it.
Would throw a few spanners in the works, you know, sort of muddle everybody a bit. अब इन लाइंस में वो कह रहा है कि नहीं, मुझे जर्मन समझ में नहीं आती, बट एक आइडिया हम उससे लगा सकते हैं, एक रफ आइडिया कि वो क्या कहना चाह रहा है। हमें हिंट्स उससे मिल गई थी जिसको मैंने थोड़ा सा मतलब कि कैलकुलेट करके यहाँ पे मैं पहुँचा। The governor stood up, tell me one thing before we go, how on earth did you get all that blood to pour over your head? अब गवर्नर एकदम से खड़ा होता है और कहता है कि बाकी सब तो ठीक है, पर तुम मुझे एक बात बताओ कि तुम्हारे पास ब्लड कहाँ से आया तुम्हारे पूरे सर के ऊपर डालने के लिए, तुम्हें चोट तो नहीं लगी थी? Evans suddenly looked a little happier. Clever, sir, very clever. That was how to get a couple of pints of blood into a cell, huh? When there is none there to start off with, and when there and when the invigilator, shall we say, gets searched before them comes in. Yes, sir, you can well ask about that, and I don't know if I ought to tell you after all. I might want to use that particular. तो फिर EVANS एकदम से बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और बोलता है कि ये बहुत ही ज़्यादा मतलब चालाकी का काम था ना सर। उनसे पूछता है कि एक couple of pints of blood लेके आना सेल के अंदर, और फिर वो कहता है कि when there is none there to start off with, and when there and when the invigilator, shall we say, gets searched before then comes in. वो कहते हैं ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था कि हम मतलब खून कहाँ से अंदर लेके आए, इंपॉर्टेंट ये था कि जो इन्विजिलेटर है वो जब अंदर आने वाला था तो उसकी चेकिंग होने वाली थी, वो कैसे होती ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो डरने की बात ज़्यादा थी। और वैसे मतलब आप कुछ और पूछ सकते हो इस बारे में, क्योंकि मुझे नहीं लगता आपको इसके बारे में पूछना चाहिए या मुझे इसके बारे में बताना चाहिए या नहीं। आफ्टर ऑल मतलब कि मैं उस चीज़ को वापस से कहीं और भी यूज़ कर सकता हूँ, इसलिए मैं आपको वो चीज़ नहीं बताना चाहता। I might want to use that particular, मतलब मैं इस चीज़ को, जैसे मैं वो ब्लड जो है वो अंदर कैसे लाया, उस चीज़ को वापस भी कभी यूज़ कर सकता हूँ। Anything to do with the little rubber ring for piles perhaps? तो गवर्नर बोलते हैं कि वो जो रबर रिंग थी जो कि पाइल्स के लिए उन्होंने बोला था मैकलरी ने, क्या उसमें तुम ब्लड लेके आए थे? EVANS grinned feebly, clever though wasn't it? अब EVANS वापस से थोड़ा सा हंसने लग जाता है और बोलता है कि मतलब क्लेवर दो, बहुत चालाकी का काम था ना सर? ना, you have got it wrong sir, no problem about that. तो वो कहता है कि गवर्नर मतलब कि EVANS कहता है कि वो काम इतना मतलब कि चालाकी का नहीं था या उसको अंदर लाना इतनी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी। तो गवर्नर बोलता है नहीं, वो नहीं थी ना, it's the clotting you see, that's the big trouble. तो EVANS कहता है कि ब्लड को क्लॉट होने से, जब हमारा खून बहुत देर शरीर के मतलब शरीर के बाहर निकलता है तो वो क्लॉट होना स्टार्ट हो जाता है। तो कहते हैं कि हमें उसको क्लॉटिंग से बचाना था। We got the blood easy enough, हमें ब्लड बहुत आसानी से मिल गया था। पिग्स ब्लड, वो पिग का ब्लड था। It was from the slaughter house in Kinglinton. Slaughter house होता है जहाँ पे इन सारे जानवरों को काटा जाता है, आगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए या उनका कोई भी फ़ूड बनाने के लिए या उनकी जो स्किन वगैरह यूज़ करने के लिए स्लॉटरिंग मीन्स उन्हें मारा जाता है। तो वहाँ से हमने पिग का ब्लड ले लिया था। But to stop it clotting you have got to mix your actual blood Evans took a breath अब अगर आपको उसको क्लॉटिंग से बचाना होता है ना तो आपको उसमें अपना एक्चुअल ब्लड मिलाना होता है और फिर EVANS एकदम से सांस लेता है। With one tenth of its own volume of 3.8 percent trisodium citrate और फिर मतलब कि एक टेंथ परसेंट उस मतलब उसके अंदर जो है वॉल्यूम वो ट्राइसोडियम साइट्रेट का मिलाना पड़ता है। Didn't know that did you sir आप इस बारे में नहीं जानते थे ना सर फिर वो बोलता है the governor shook his head in a token of reluctant admiration अब जो गवर्नर है वो अपना सर नहीं हिलाना चाहता था मतलब रिलक्टेंट एडमायरेशन वो उसको एडमायर नहीं करना चाहता था, फिर भी अपना सर पकड़ के सर हिलाता है। We learn something new every day they tell me come on on me my lad तो वो कहता है कि हम हर एक दिन you know कुछ ना कुछ नया सुनने को मिलता है, हमें कुछ नया सीखने को मिलता है। वो कहता है, चलो लड़के। Evans made no show of resistance and side by side the two men walked slowly down the stairs. अब EVANS कोई भी मतलब ऐसे नहीं करता भागने की कोशिश या रेजिस्ट नहीं करता कि मैं नहीं जाऊँगा, वो आराम से चलने लग जाता है और जो दो आदमी हैं वो साइड बाय साइड उसके साथ चलने लगते हैं। वो जो प्रिजन ऑफिसर और जो वो होते हैं उसके साथ आए होते हैं गवर्नर के साथ। Tell me Evans how did you manage to plan all this business तो गवर्नर पूछते हैं कि तुम ये सब कैसे प्लान कर लेते हो? You have made no visitors I haven't seen to that you have had no letters वो कहता है, ना ही तो तुमसे कोई मिलने आता है, ना ही तुम्हारे पास कोई लेटर्स आते हैं तो तुम ये सब प्लान कब करते हो? I have got lot of friends though तो वो कहता है, मेरे बहुत दोस्त हैं sir what's that suppose to mean तो गवर्नर कहता है, इसका मतलब क्या है? Me German teacher for a start आप जर्मन टीचर को ही ले लो। You mean but he was from the technical college तो कहता है कि जर्मन टीचर वो तो टेक्निकल कॉलेज से था। Was he Evans was almost enjoying it all now ever check up on him sir तो कहता है, क्या वो था टेक्निकल कॉलेज से? मतलब अब EVANS को मज़े आ रहे हैं उसको सारे चीज़ें बताने में कि किस तरीके से उन्होंने उसे बेवकूफ़ बनाया। क्या आपने कभी चेक किया कि वो कहाँ से था? God almighty there is far more going on than I तो कहता है, हे भगवान, मुझे कुछ भी नहीं पता है इस बारे में मतलब जितना मैं जानता हूँ उससे बहुत कुछ आगे चल रहा है। ऑलवेज will be sir हमेशा चलता रहेगा सर EVANS बोलते हैं। Everything ready asked the governor as they stood by the reception desk अब गवर्नर रिसेप्शन डेस्क के पास खड़े होके बोलते हैं कि क्या सब कुछ तैयार है? The van's out in the front sir said the pretty blonde receptionist अब जो एक बहुत ही सुंदर गोरी सी रिसेप्शनिस्ट वहाँ पे डेस्क पे खड़ी होती है, वो बोलती है कि सब कुछ बाहर रेडी है वैन भी बाहर खड़ी हुई है। Evans winked at her and she winked back at him EVANS उसकी तरफ़ आँख मारता है विंक्ड मीन्स आँख मारता है और जो लेडी है, जो ब्लॉन्ड रिसेप्शनिस्ट है, वो भी उसकी तरफ़ आँख मारती है। It almost made his day इससे उसका कंप्लीटली जो है वो दिन बन जाता है। A silent prison officer handcuffed the recaptured Evans and together the two men clambered awkwardly into the back seat of the prison van.
अब एक साइलेंट प्रिजन ऑफिसर होता है, मतलब वो चुप बैठा होता है, वो हैंडकफ्स बाँध देता है, हैंडकफ्स होते हैं, हथकड़ियाँ बाँध देता है EVANS के हाथ में, और जो दोनों आदमी होते हैं वो उन सीढ़ियों पे, क्लैम्बर्ड मतलब होता है सीढ़ियाँ चढ़ना, जैसे जो वैन में चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ लगी होंगी ना, उसके ऊपर चढ़ते हैं और बैक सीट पे जाके प्रिजन वैन की बैठ जाते हैं। See you soon, Evans. It was almost as if the governor was saying farewell to an old friend after a cocktail party. तो जो गवर्नर है वो EVANS को कहते हैं सी यू सून, जल्दी वापस से मिलते हैं। और ये इस तरीके का लग रहा था गुड बाय, जैसे कि वो फेयरवेल दे रहे हैं किसी एक पुराने दोस्त को एक पार्टी के बाद। शीरियो सर, शीरियो मीन्स, uh, बहुत ही इनफॉर्मल तरीके से जब हम गुड बाय बोलते हैं तो वो वैसे बोलता है good bye sir, I there, I wasn't just wondering, I know your German's pretty good sir. तो कहते हैं कि मैं सोच रहा था कि आपकी जो जर्मन है वो थोड़ी सी अच्छी है, तो do you know any more of these modern languages, तो क्या आपको कोई और भी मॉडर्न लैंग्वेजेस में से कुछ आता है? Not very well, why? Governor बोलते हैं नहीं कुछ खास तो नहीं, ऐसे नहीं आता मुझे। EVANS settled himself comfortably on the back seat and grinned happily. Nothing really. तो वो कहता है, EVANS आराम से अपनी बैक सीट पे बैठ जाता है और हंसने लगता है, कहता है कि नहीं नहीं कुछ नहीं, मैं तो ऐसे ही पूछ रहा था। I just happened to notice that you have got some O level Italian classes coming up next September, that's all. तो कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि अगले साल सितंबर में आपको O level classes Italian subject के लिए लगानी हो सकती है, या आपके पास ये जिम्मा आ सकता है। जैसे आपकी बार जर्मन के लिए उसने किया था, अगली बार शायद वो इटालियन के लिए कहे और आपको उसकी क्लासेस लगानी पड़े। Perhaps you won't be with us next September, EVANS. तो कहता है कि शायद नेक्स्ट सितंबर तक तुम हमारे साथ नहीं हो EVANS. James Roderick EVANS appeared to ponder the governor's words deeply. No, perhaps I won't, he said. तो जेम्स रॉड्रिक EVANS, जो EVANS का पूरा नाम है, वो इस बारे में सोचने लगता है। पॉन्डर मीन्स सोचने लगता है जो गवर्नर ने उसको कहा, और फिर कहता है कि हाँ शायद मैं नहीं हूँ आपके साथ। As the prison van turned right from Chipping Norton onto the Oxford Road, the hitherto silent prison officer unlocked the handcuffs and leaned forward towards the driver. अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि प्रिजन वैन के अंदर जैसी प्रिजन वैन टर्न होती है चिपिंग नॉर्टन जो जगह है वहाँ से ऑक्सफोर्ड रोड की तरफ प्रिजन में ले जाने के लिए उसको, तो हिटहर्टो, हिटहर्टो मीन्स होता है अब तक जो साइलेंट प्रिजन ऑफिसर था ना, जो कुछ भी नहीं बोल रहा था, वो हमारे EVANS के हैंडकफ्स खोल देता है और ड्राइवर की तरफ झुकता है, लीन्ड मीन्स आगे झुकता है, और उसे बोलता है for Christ's sake get a move on, it won't take them long to find out. तो कहते हैं भगवान के लिए जल्दी चलाओ, इस चीज़ का पता लगाने में उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। यहाँ हम देख सकते हैं कि जो साइलेंट प्रिजन ऑफिसर है और जो ड्राइवर है वो दोनों ही EVANS से मिले हुए हैं, उसके दोस्त हैं, and they are not the real officers. Where do you suggest we make for, asked the driver in a broad Scotch accent. तो वो कहता है कि तुम क्या सजेस्ट करते हो कि हमें कहाँ जाना चाहिए, और वो जो ड्राइवर है वो एक एक्सेंट में, स्कॉटिश एक्सेंट में बोलता है। What about Newbury, suggest EVANS. तो EVANS कहता है न्यूबरी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो हम यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे जो स्कॉट एक्सेंट में बोलता है driver, that is the McLeary, जो मैकलरी बन के वहाँ पर आया था वो वो था। So this is how everything is planned by EVANS, और जो कि बहुत ही ज़्यादा क्लेवर तरीके से उसने प्लान किया, और हर टाइम, जेल के अंदर और भागते टाइम और वापस जब वो पकड़ा गया उसके बाद भी किस तरीके से उसने उन सब चीज़ों से एस्केप मतलब कि वो ईजीली अपने दिमाग को यूज़ करके कर पाया और चारों तरफ उसके जो फ्रेंड्स थे वो फैले हुए थे ऑल्दो वो किसी से भी नहीं मिलता था but still he got lots of friends and it is a kind of very interesting chapter we read and I hope you enjoyed it. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।